आपने शायद खुद भी, मैंने भी, और हो सकता है बहुत सारे ये प्रोग्राम के देखने वालों ने भी स्कूल में पढ़ा होगा कि the sun is stationary, sun fixed है एक जगह पर।
अपनी जगह पर है,
लेकिन 1980s की बात है, साइंस ने जब ऐसा पावरफुल इक्विपमेंट डिस्कवर किया जिससे कि सन को और क्लोजली ऑब्जर्व किया जा सका, ऑब्जर्वेशन के बाद पता चला कि the sun is stationary in relation to the earth. जमीन के साथ जहां तक ताल्लुक है तो सन एक ही जगह पर समझा जाता है, लेकिन इन रियलिटी सन गोल घूम रहा है। जैसे मिसाल के तौर पे जमीन जो गोल घूमती है तो एक चक्कर गोल जब पूरा कर लेती है उसे हम क्या कहते हैं?
दिन रात
एक दिन जो कंप्लीट होता है, दिन और रात पूरा हो जाता है। और जो एक रेवोल्यूशन जिसे कहते हैं, जिसे एक गोल चक्कर सूरज के गोल काटती है, एक साल का मुद्दत होती है।
हाँ अराउंड घूमती है, वो पूरे एक साल कंप्लीट करती है
सूरज भी गोल घूम रहा है। ऑब्जर्वेशन से उन्हें पता चला कि जो सूरज गोल घूम रहा है वो अपना एक चक्कर जो कंप्लीट करता है तो हमारे 25 दिनों के बराबर है।
जी।
उसका एक दिन जैसे कि हमारे 25 दिनों के बराबर है, एक सर्कल रोटेशन।
एक राउंड जब सूरज घूम लेता है, ओके,
और जो मिल्की वे गैलेक्सी है जिसके अंदर लाखों सितारे हैं, उसमें से एक छोटा सा सितारा सूरज है। तो सूरज ये गैलेक्सी में भी मूवमेंट कर रहा है, मूवमेंट कर रहा है 150 माइल्स पर सेकंड की स्पीड पर। और जो पूरी गैलेक्सी का गोल चक्कर काट के जब वापस आता है अपनी जगह पर, वो 20 करोड़ साल की मुद्दत होती है। ये कंप्लीट रेवोल्यूशन है। वो गैलेक्सी के सेंटर के गोल गोल सारे सितारे घूम रहे हैं। और ये allah की तारीफ कि चांद जमीन के गोल गोल घूम रहा है, जमीन सूरज के गोल गोल घूम रही है, सूरज सारे सितारों के साथ गोल गोल घूम रहा है। अब ये रिसेंट डिस्कवरी है, लेकिन quran में allah ताला ने फरमाया है सूरतुल अंबिया में, सूरा 21 आयत नंबर 33, हुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन नहार, वही तो है जिसने रात को बनाया और दिन को बनाया, वशम्स सूरज को बनाया, वल कमर चांद को बनाया। और फिर allah ने कहा कुल्लुन फी फलकी यसबहून, सारे के सारे अपनी फलक में यसबहून मतलब घूम रहे हैं।
घूम रहे हैं
अब यहां पर अल्फाज पर गौर करिए, allah ताला ने ये नहीं कहा सूरज और चांद घूम रहे हैं, कहा कुल्लुन सब के सब, सूरज भी चांद भी सब के सब।
सब के सब, पूरा मिल्की वे।
पता चला ये सब के सब, और यही फैक्ट है कि सब के सब घूम रहे हैं। ये एक बहुत रीसेंट डिस्कवरी है। quran में 1400 साल पहले से दिया हुआ है कि सूरज भी घूम रहा है, चांद भी घूम रहे हैं, सब के सब घूम रहे हैं, जमीन भी घूम रही है, सारे सितारे भी घूम रहे हैं, सब के सब घूम रहे हैं अपने ऑर्बिट।